Hello friends, welcome to my channel pregnancy care with Megha. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जैसे कि मैंने व्रत के लिए एक video शेयर किया था कि प्रेगनेंसी के दौरान व्रत रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए, ऐसे में मेरी बहुत सारे फ्रेंड्स का रिप्लाई आ रहा था कि मैम अगर मैं प्रेग्नेंट हूँ तो क्या मैं करवा चौथ का व्रत रख सकती हूँ, क्या प्रेगनेंसी के दौरान करवा चौथ का व्रत रखना चाहिए, और अगर हम नहीं रख सकते हैं तो क्या इससे कुछ परेशानी तो नहीं होगी। तो दोस्तों, आज का video मैं उसी टॉपिक पर लेकर आई हूँ। देखिए दोस्तों, करवा चौथ का व्रत सब जगह निर्जला व्रत रखा जाता है और रात को चंद्रमा को देखकर इस व्रत को पूरा किया जाता है। लेकिन अगर आप प्रेग्नेंट हैं, या तो आपकी प्रेगनेंसी बिल्कुल नॉर्मल चल रही है या फिर प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशंस हैं, तो नॉर्मल प्रेगनेंसी हो या फिर कोई कॉम्प्लिकेशन हो, ऐसे में आपको डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करना है। प्रेगनेंसी के दौरान व्रत रखने के लिए एक बार आप डॉक्टर से अगर कंसल्ट कर लेते हैं तो ये एक चीज कंफर्म हो जाती है कि आप व्रत रख सकते हैं या नहीं। तो अगर आप व्रत रखना ही चाहते हैं, अगर आपको व्रत रखना है, प्रेगनेंसी आपके बिल्कुल नॉर्मल चल रही है, तो आपको व्रत किस तरीके से रखना है और किन चीजों को ध्यान में रखना है। देखिए दोस्तों, अगर आप सोचते हैं कि अगर आप आज रात को खाना आपने खाया और कल रात तक आप बिल्कुल भूखे निर्जला रह सकते हैं बिना पानी पिए, तो ऐसा करना बिल्कुल भी ठीक नहीं होता है। ऐसा करने से आपके बच्चे पर कुछ बुरा असर भी पड़ सकता है। तो करवा चौथ का व्रत रखना है तो आप उसको कैसे रख सकते हैं। देखिए दोस्तों, दो तरह के ट्रेंड्स होते हैं, या तो हम कहें कि दो तरह की भावनाएं होती हैं। कुछ लोगों में तो दोस्तों देखिए सरगी खाई जाती है। अगर आपके यहाँ सरगी खाई जाती है तो आप सुबह उठकर सरगी खाइए। आप सुबह उठकर तीन से चार बजे के बीच आ, फल फ्रूट दूध वगैरह ऐसी चीजें खा सकते हैं। बहुत ज्यादा तली भुनी चीजें या फिर मैं कहूँ कि बहुत ज्यादा नमक मिर्ची या फिर चीनी वाली चीजें मत खाइएगा, क्योंकि ऐसा खाने से आपको पूरे दिन बहुत अधिक प्यास लग सकती है। तो आप हेल्दी चीजें खाइएगा, ड्राई फ्रूट्स आप खाइएगा, फ्रूट्स खाइएगा, दूध पीजिएगा और पेट भर के खाइएगा। इससे क्या होगा कि अगर आप तीन चार बजे पेट भर के खा सकते हैं तो ये जो खाना आप खाते हैं इससे पोषक तत्व आपके बच्चे को दिन भर मिल जाएंगे। तो अगर आपके यहाँ सरगी खाई जाती है तो आप इसको जरूर खाइएगा, और अगर नहीं खाई जाती है तो और आप प्रेग्नेंट हैं तो तब भी आप सुबह उठकर तीन चार बजे हल्का सा कुछ खा सकते हैं। एक चीज तो अगर आपके यहाँ होती है या फिर आप कर सकते हैं तो ये चीज आप कर सकते हैं। हम लोगों के यहाँ क्या होता है कि जैसे कि सरगी नहीं खाई जाती है तो हम लोगों के यहाँ निर्जला व्रत रखा जाता है। तो ऐसे में हमारे जो बड़े हैं वो लोग क्या करते हैं कि उन लोगों ने पहली करवा चौथ से ही अगर आप कोई चीजें फॉलो कर लेते हैं तो वो आपको आगे तक सही रहती हैं। जैसे कि अगर कुछ कोई बीमार है या कोई प्रेग्नेंट है या कोई कॉम्प्लिकेशंस है किसी चीज की, तो ऐसे में वो पहली पहले जो करवा चौथ होती है उसमें हम लोगों को दूध, फ्रूट या मिठाई कुछ ना कुछ पहली करवा चौथ पे हम लोगों ने खा लिया था।
तो जब मेरी दूसरी करवाचौथ थी तो उस समय मैं प्रेग्नेंट थी, तो हमने पहली पर आन इसको तोड़ दी थी, तो हम अब दूसरी पर खा सकते थे। तो मैंने अपनी दूसरी करवाचौथ पर मेरा फाइव या सिक्स मंथ चल रहा था, तो ऐसे में मैंने दूध, फ्रूट और थोड़ी सी मिठाई खा ली थी। तीसरी करवाचौथ पर नॉर्मल था तो हमने बिल्कुल भी कुछ नहीं खाया, निर्जला व्रत रखते हैं उसके बाद हम। लेकिन ऐसा करने से क्या होता है कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं या फिर आपकी प्रेगनेंसी में कोई भी कॉम्प्लिकेशंस हैं या फिर आप बीमार हैं, भूखे नहीं रह सकते, आपको कोई दवाई खानी है, तो ऐसे में आपका व्रत बिल्कुल भी खंडित नहीं होता है, टूटता नहीं है। किसी इमरजेंसी के समय, किसी प्रॉब्लम में ही आप ये सब चीज़ें कीजिए। अगर आप बिल्कुल स्वस्थ हैं, कोई प्रेगनेंसी नहीं है, कोई कुछ नहीं है, तो आप निर्जला व्रत रख सकते हैं। लेकिन अब क्या होता है कि जैसे अगर कोई तबीयत खराब है या कोई प्रॉब्लम है, प्रेगनेंसी का समय था, तो हम लोगों ने दिन में थोड़ा सा फ्रूट्स, फल या फिर हमने दूध पी लिया था। तो ऐसे में क्या हुआ कि मैं बिल्कुल भूखी नहीं रही, मेरे बच्चे को कोई परेशानी नहीं हुई, मुझे भी कोई परेशानी नहीं हुई। तो आप दो चीज़ें फॉलो कर सकते हैं। एक तो आप ये कर सकते हैं कि अगर आपकी पहली करवाचौथ है और आप प्रेग्नेंट भी हैं तो पहली करवाचौथ पर ही थोड़ा सा आप खाना कुछ स्टार्ट कर लीजिए, और आगे आप जब नॉर्मल होगा तो आप उसको कंटिन्यू नहीं कीजिएगा। जब भी आपको कुछ प्रॉब्लम हो केवल केवल तब कीजिएगा। अगर आप ये नहीं करते हैं, अगर आप सरगी खाते हैं तो आप सरगी सुबह को खा लीजिए। अगर आप आ, के यहाँ सरगी नहीं भी खाई जाती है तो भी आप सुबह को तीन से चार बजे हल्का सा कुछ खा लीजिए। तीसरा क्या होता है, कुछ लोगों के यहाँ दिन में जब पूजा हो जाती है, तीन चार बजे कहानी हो जाती है, तो उसके बाद चाय पी लेते हैं, तो वो लोग चाय के साथ कुछ खा भी सकते हैं हल्का सा। तो अगर आपके यहाँ भी चाय के साथ कुछ खाने का ट्रेंड है तो ऐसे में आप क्या कीजिएगा, कभी भी चाय मत पीजिएगा। चाय पीने से आपको गैस वगैरह बन सकती है क्योंकि पेट आपका खाली होता है। ऐसे में आप दूध, फल वगैरह लीजिएगा, इससे आपका बच्चे को बहुत ही अच्छे पोषक तत्व मिलेंगे और बच्चा भी आपका स्वस्थ रहेगा। तो आप इस तरीके से थोड़ा सा खा लीजिएगा। और अगर आपकी प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशंस हैं, दवाइयाँ चल रही हैं और बिल्कुल भी आप भूखे नहीं रह सकते हैं, तो बिल्कुल भी व्रत रखने की ज़रूरत नहीं है। भगवान का आप हाथ जोड़िए, संकल्प लीजिए, और तब भी अगर आपको व्रत रखना है तो दो से तीन बार आप हल्का हल्का खा लीजिए। कभी भी किसी भी परेशानी में भगवान कभी भी नाराज नहीं होते हैं। यही बात मैं आप लोगों को कहती हूँ कि ऐसा कुछ नहीं है कि आपके पति को कोई परेशानी हो जाएगी या कुछ परेशानी व्रत ना रखने से हो जाएगी। देखिए, सेहत और आपका बच्चा दोनों बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, पति भी आपके बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, लेकिन ये सब एक रिचुअल्स हैं जो हम लोग फॉलो करते हैं, लेकिन ये अंधविश्वास नहीं है। तो रिचुअल्स फॉलो कीजिए, उसको अंधविश्वास मत बनाइए। और अगर आप तब भी रखना चाहती हैं और बहुत अधिक आपको दवाइयाँ खानी होती हैं दिन में, तो दो से तीन बार ज़रूर खा लीजिएगा, क्योंकि भूखे पेट दवाई से आपको चक्कर भी आ सकते हैं, आपको परेशानी हो सकती है और आपकी परेशानी से आपके पेट में पल रही नन्ही सी जान को भी परेशानी हो सकती है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा। अब बात आती है कि रात को जब खाना खाते हैं, सभी के यहाँ ज़्यादातर पक्का खाना बनाया जाता है, तो ऐसे में आप कोशिश कीजिएगा ज़्यादा हैवी भोजन मत कीजिएगा।
ज़्यादा हैवी भोजन करने से, ज़्यादा हैवी खाना खाने से आपको रात में परेशानी हो सकती है, क्योंकि पूरे दिन के आप भूखे रहते हैं और एकदम से अगर आप पूरी कचौड़ियाँ और सब्जी वगैरह ज़्यादा खा लेते हैं तो इससे आपको रात में गैस बनने या उल्टी जैसी परेशानी हो सकती है। तो खाना खाते वक्त भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो ये मेरा video है करवा चौथ से रिलेटेड। जो भी मेरी बहनें करवा चौथ का व्रत रख रही हैं और उनकी पहली करवा चौथ है, या फिर मैं कहूँ कि पहली करवा चौथ है और पहली करवा चौथ पर ही वो प्रेग्नेंट भी हैं, तो इन चीज़ों का आप बहुत अधिक ध्यान रखिएगा। उम्मीद करती हूँ video पसंद आया होगा। video पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you for watching pregnancy care with Megha. Thank you. नमस्कार।